आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Tayari Success की में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग BA history honours first semester यानी जो ओल्ड कोर्स वाला था, अभी तो बीए 1st semester में बहुत सारा सब्जेक्ट हो गया है, लेकिन जो पुराना कोर्स है जिसमें आपका कोर पेपर 1 और कोर पेपर 2 है, जिन जिन भी स्टूडेंट का वो किसी कारणवश छूटा हुआ है और उनका एग्ज़ाम होने वाला है मतलब बहुत ही जल्द, तो उसके लिए मैं आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा इस वीडियो में। तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। BA history honours old course के लिए है ये वाला, और इसमें हम लोग को पढ़ना पड़ता है प्राचीन भारतीय इतिहास कोर पेपर 1 के लिए, history honours का है और semester 1 का है, कोर पेपर 1 का है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया जाएगा, पूरा का पूरा ध्यान देना है। और दोस्तों आपको यही सारे प्रश्न करना है, इससे बाहर आपको एक भी प्रश्न देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्या किए हैं, ये जो जितने भी आपके प्रश्न है ये तीन कैटेगरी में आता है, आप सभी जानते हैं। पहले आता है ऑब्जेक्टिव, उसके बाद आता है शॉर्ट टाइप और तीसरा आता है लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव तो हम लोग देखेंगे नहीं क्योंकि चैनल में ऑलरेडी बहुत सारे ऑब्जेक्टिव पड़ा हुआ है। आप लोग बस खाली क्या कीजिए, आप लोग सर्च कीजिए, आप लोग ढूंढिए, मिल जाएगा आपको, है ना। और इसमें भी बहुत सारा टॉपिक आपको ऑलरेडी कवर किया जा चुका है, आपको थोड़ा सा एक डेढ़ साल पहले का वीडियो देखना है, मिल जाएगा, ठीक है। तो और बाकी आपका प्लेलिस्ट में भी अवेलेबल है, तो वहाँ से भी देख सकते हैं। दोस्तों कोर पेपर 1 का है, तो शॉर्ट टाइप में आपको क्या ध्यान देना है दोस्तों। शॉर्ट टाइप मतलब जो 5 मार्क्स का होगा, 4 ठो क्वेश्चन आता है, यानी टोटल 20 मार्क्स का है ना। तो इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों मेरे हिसाब से वो है हड़प्पा कालीन नगर नियोजन व्यवस्था का वर्णन करें। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और सेकंड क्वेश्चन होगा वैदिक काल की राजनीतिक सामाजिक जीवन की वर्णन करें। दोस्तों ये जो वैदिक काल है ये दो फेज में हम लोग को पढ़ना है, एक पढ़ना है उत्तर वैदिक काल और उसका और एक है ऋग्वैदिक काल। अगर ऋग्वैदिक काल का पूछे तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वैदिक काल लिखा रहेगा, और अगर उत्तर वैदिक का बोले तो उसमें मेंशन होगा उत्तर वैदिक काल का सामाजिक जीवन के बारे में वर्णन करें। दोनों के दोनों सेम ही होगा, बस थोड़ा बहुत अंतर होता है। अगर आप किसी एक टॉपिक को कर लेते हैं, यानी उत्तर वैदिक काल की सामाजिक जीवन को कर लेते हैं, तो ऋग्वैदिक काल की सामाजिक जीवन भी लगभग लगभग वही था। तो आपको एक कोई भी उत्तर वैदिक हो या फिर ऋग्वैदिक हो, दोनों का दोनों तो नहीं, कम से कम एक को आराम से पढ़ लेना है। उसमें आपको पढ़ना क्या है, उनका पढ़ना है पहले राजनीतिक जीवन कैसा था, सामाजिक जीवन कैसा था, आर्थिक जीवन कैसा था और उनका धर्म कैसा था, धार्मिक स्थिति कैसा था। ये जग ये अगर आप चार गो चीज़ पढ़ लेते हैं, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक, ये चार गो चीज़ अगर आप पढ़ लेते हैं तो उसमें से आपको ट्वेंटी मार्क्स का एक क्वेश्चन और फाइव फाइव मार्क्स का दो क्वेश्चन, मतलब थर्टी मार्क्स का आपका कवर हो जाएगा दोस्तों, गारंटी होगा, इसमें आपको पढ़ लेना है, ठीक है। और फिर उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, उसके बाद आपको ध्यान देना है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है महावीर की जीवनी और उनके उपदेशों का वर्णन करें। तो महावीर की जीवनी को पढ़िए, उसके बाद उनके जो प्रमुख उपदेश था उनके उपदेशों को पढ़ना है। दोस्तों कहीं कहीं पर उपदेश को छोड़ करके उनके सिद्धांत भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो क्वेश्चन वही है, आपको क्या करना है, महावीर के जीवनी को देखना है, पढ़ लेना है एक बार, समझ लेना है, उसके बाद उनके जो प्रमुख सिद्धांत थे उनको भी एक बार दो बार कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है, और समझने का कोशिश कीजिए और फिर आप अपने हिसाब से लिखिए। नेक्स्ट आपका सवाल बन सकता है, छठी शताब्दी में धर्म सुधार आंदोलनों का वर्णन करें, ठीक है। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि छठी शताब्दी में भारत में बहुत सारे धर्मों का उदय हुआ, जिसमें प्रमुख रूप से बौद्ध धर्म, जैन धर्म और भी कई धर्म आए, ठीक है। तो ये सब धर्म के बारे में आपका पूछा जा सकता है। इसमें मेंशन करेगा आपका छठी शताब्दी में धर्म सुधार आंदोलनों का वर्णन करें। दोस्तों नेक्स्ट वही है उत्तर वैदिक काल की धार्मिक जीवन का वर्णन करें, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर एक क्वेश्चन छूट गया है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन क्या बनेगा, बनेगा प्राचीन भारतीय इतिहास के प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों का वर्णन करें। स्रोतों का वर्णन करें। आप सभी जानते हैं कि स्रोत दो प्रकार के होते हैं, एक होता है साहित्यिक स्रोत, एक होता है पुरातात्विक स्रोत, ठीक है। तो पिछले बार आपका आया था साहित्यिक स्रोत, इसलिए पुरातात्विक स्रोत आपका बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। और ये जो पुरातात्विक स्रोत है आपका पंद्रह मार्क्स में पूछा जाएगा, ठीक है। और साहित्यिक स्रोत अगर क्वेश्चन आए तो आपका शॉर्ट टाइप में बनेगा, यानी फाइव मार्क्स के लिए, ठीक है। तो पढ़ना दोनों ही है, दोनों का ही वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड है, तो आप एक बार जरूर देख लीजिएगा, आपको बहुत आसान तरीके से ये टॉपिक समझ में आ जाएगा।
तो, तो उसके बाद लॉन्ग टाइप क्वेश्चन देखेंगे। लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ मैंने चार क्वेश्चन को ही इंक्लूड किया है, और अगर आपको पढ़ने का मन है तो वो भी मैं बता दूंगा क्या पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट हम लोग का जो लॉन्ग मतलब लॉन्ग टाइप में जो क्वेश्चन आएगा वो आएगा सबसे जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये चार को छोड़ के नहीं जाना है, ये चार हंड्रेड परसेंट आपको पढ़ना ही होगा, ठीक है। ये आप अगर छोड़ के जाएंगे तो आप फंस जाएंगे, ठीक है। पहला प्रश्न होगा, प्राचीन भारतीय इतिहास के पुरातात्विक स्रोतों का वर्णन करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट है, ऋग्वैदिक काल के प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करें। तो ऋग्वैदिक काल की क्या क्या प्रमुख विशेषताएं हैं, तो विशेषताओं में भी वही सब लिखना है, उनका सामाजिक जीवन कैसा था, राजनीतिक जीवन कैसा था, उनका आर्थिक आर्थिक का स्रोत क्या था, अर्थव्यवस्था का, उसके बाद धार्मिक जीवन कैसा था, बस वही लिखना है, ख़त्म करना है, थोड़ा लंबा लिखना है बस इसमें, ठीक। नेक्स्ट आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, बौद्ध धर्म की जीवनी और उनके सिद्धांतों का वर्णन करें, ठीक है। नेक्स्ट आपका रहेगा दोस्तों most important, very very important होगा ये प्रश्न रहेगा, हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारणों का वर्णन करें। दोस्तों ये आपका चार प्रश्न हंड्रेड परसेंट कवर करना है, और अगर आपको इससे छोड़कर भी और पढ़ने का मन है तो दोस्तों आप पढ़िएगा छठी शताब्दी में भारतीय नागरिकों का जीवन, ठीक है, ये आपका इम्पोर्टेंट रहेगा। इतना ही आपको कोर पेपर वन में पढ़ना है, आराम से निकल जाएगा। और शॉर्ट के लिए मैं थोड़ा आपको हिंट्स कर देता हूँ आपको क्या-क्या पढ़ना है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। इसमें ऑब्जेक्टिव के लिए मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, नहीं तो आप लोग फंस जाएंगे। दोस्तों क्या करना है आपको, प्राचीन काल के प्रमुख जो पुस्तक होते हैं, प्राचीन पुस्तक, ठीक है, पुस्तक पूरा पढ़ लेना है, जैसे अष्टाध्याय हैं, अष्टाध्याय है, उसके बाद है चाणक्य का जो अर्थशास्त्र, मेगस्थनीज के पुस्तक, ये सब पुस्तक को आपको पढ़ लेना है। पुस्तक से एक से दो सवाल हंड्रेड परसेंट आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, वेद पढ़ लेना है दोस्तों, ठीक है। आपको सवाल पे पूछेगा वेदों की संख्या कितनी है, तो चार है, चारों के चारों पढ़ लेना है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा काव्यखंड, महाकाव्य, सॉरी दोस्तों महाकाव्य, आपसे पूछेगा कि महाकाव्यों की संख्या क्या है। महाकाव्य, महाकाव्यों की संख्या दो है, कौन कौन, रामायण और महाभारत, ठीक है, महाभारत। फिर इसमें सवाल आपसे पूछेगा रामायण की रचना किसने किया है, तो महर्षि वाल्मीकि ने। महाभारत की रचना किसने किया है, तो वेद व्यास ने, ठीक है। इतना कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, उसके बाद आपको ध्यान देना है महावीर के ऊपर, ठीक है, आपको ध्यान देना है महावीर स्वामी के ऊपर। उनका पूछेगा आपका, उनका जन्म, जन्म पूछेगा, उनका जन्म पूछेगा, मृत्यु पूछेगा, उनका परिवार के बारे में पूछेगा और उनका देहांत का स्थान भी, भी पूछ सकता है। उसके बाद आपको याद रखना है बौद्ध का, ठीक है, भगवान बुद्ध का भी पढ़ना है, उनका दोनों का बचपन का नाम भी याद रखना है, इसका भी जन्म पढ़ लेना है, जन्म का स्थान, मृत्यु का स्थान, परिवार और प्रमुख कार्य, ठीक है। इतना अगर आप कर लेंगे दोस्तों, मैं आपको गारंटी दे सकता हूं दोस्तों, आपको ऑब्जेक्टिव 10 में से 100% आपका 8 से 9 के बीच हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ यही टॉपिक करने से। और बाकी आपको क्या करना होगा, आप थोड़ा ऑब्जेक्टिव का 100-150 क्वेश्चन अगर आप लगा लेते हैं तो पूरा का पूरा फुल मार्क्स आपका आ जाएगा ऑब्जेक्टिव में। ऑब्जेक्टिव कैसे करना है वो भी बता दिया हूँ, आपका शॉर्ट टाइप में कौन सा क्वेश्चन करना है वो भी बता दिया हूँ, लॉन्ग टाइप में कैसे करना है वो भी बता दिया हूँ। पूरा का पूरा वीडियो दोस्तों कैसे पढ़ना है वो पूरा आपका क्लियर हो गया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का। दोस्तों इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कोर पेपर 2 का, ठीक है, जिसमें हम लोग को फ्रांस का इतिहास पढ़ना है, ठीक है। तो इसमें कोर पेपर 2 में आपका फ्रांस का क्रांति है, नेपोलियन है, एकीकरण है जो जर्मनी का और ये का, तो उसके लिए भी वीडियो बनाऊंगा अगर आप लोग कहेंगे तो, ठीक है। आप लोग अगर चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा, मैं कोर पेपर 2 का भी बना दूंगा। दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आपको करना क्या है, यही सब प्रश्नों को पढ़ना है। और मेरे लिए दोस्तों एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, और लाइक करते हैं तो उससे मोटिवेशन मिलता है और मुझे पता चलता है कि आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा है। और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि जिन दोस्तों का ओल्ड पेपर 1 में किसी कारणवश पेपर रुका हुआ है उसका क्लियर हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।